railtel ने अपने क्वार्टर टू की जो अर्निंग्स है वो आज के दिन में पेश कर दी हैं, तो फटाफट से उनको भी चेकआउट कर लेते हैं कि railtel ने अपने कैसे कुछ नंबर्स जो हैं आज के दिन में पेश कर दिए हैं। तो सारी की सारी जो वैल्यूज हैं वो लाख में दे रखी हैं, मैं आपको करोड़ में कन्वर्ट करके बताऊंगा। तो टोटल इनकम जो है revenue from operations and total income जो निकल कर आ रही है उसमें से यानी कि इकसठ हज़ार दो सौ बयासी लाख की है, यानी कि 612 करोड़ की है, जो कि क्वार्टर वन के अंदर थी आपकी चार सौ बयासी करोड़ की और लास्ट ईयर थी 440 करोड़ की क्वार्टर टू के अंदर। ये है क्वार्टर वन, ये है आपका क्वार्टर टू। तो आपके बाद 612 करोड़ क्वार्टर वन के अंदर चार सौ बयासी करोड़ और लास्ट ईयर थी 440 करोड़ के आसपास की। एक्सपेंसेस, टोटल एक्सपेंसेस 522 करोड़ हैं, जो कि लास्ट क्वार्टर में थे 431 करोड़ और लास्ट ईयर क्वार्टर टू की अगर बात करें तो तीन सौ छियासठ करोड़ के आसपास के थे। प्रॉफिट एंड लॉस जो देखने को मिल रहा है, यहाँ की पीएनएल जो है आफ्टर टैक्स अगर बात करें तो यहाँ पे 9 नंबर पे दिया गया है। अड़सठ करोड़ के आसपास का कंपनी का टोटल प्रॉफिट जो है क्वार्टर टू के अंदर रहा है। 38 करोड़ था क्वार्टर वन और लास्ट ईयर क्वार्टर टू के अंदर था 55 करोड़ के आसपास का। तो कंपनी जो है क्वार्टरली बेसिस पे भी and year on year basis पे भी प्रॉफिट के अंदर आती हुई देखने को मिली है। तो इसका असर जो है वन कहीं ना कहीं देखिए मौका जब आता है तो मार्केट करेक्शन में है और उसके बाद साथ ही साथ में रिकवरी जो है क्वार्टर नंबर से जो है ये stock करता हुआ नजर आ सकता है। तो फर्दर stock में बाइंग की जा सकती है। अगर बेसिक एंड डाइल्यूटेड ईपीएस की बात करें तो 2.12, 1.20 और 1.72 ईयरली बेसिस पे भी इंक्रीज हुआ और क्वार्टरली बेसिस पे भी इंक्रीज हुआ है बेसिक एंड डाइल्यूटेड ईपीएस जो अर्निंग पर शेयर है। और फेस वैल्यू जो है stock की वो दस रुपए के आसपास, यानी कि इन फ्यूचर ये कंपनी स्प्लिट देने के लिए बिल्कुल सक्षम है।